नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel Pc beniwal पर। दोस्तों, आप सभी का इंतजार होगा कि BSTC B.Ed विवाद पर कोर्ट का क्या फैसला आता है। ऐसे में कुछ साथियों के द्वारा काफ़ी ट्वीट और कमेंट किए जा रहे हैं कि BSTC जीत चुकी है, कुछ साथी लिख रहे हैं कि B.Ed जीत चुकी है। ऐसे में रामदेव चोटिया जी का एक ट्वीट आया है सामने। ये लिखते हैं, BSTC व B.Ed विवाद को लेकर के जोधपुर हाईकोर्ट में दायर याचिका पर माननीय उच्च न्यायाधीश अकिल कुरैशी जी ने सुबह साढ़े दस बजे से फैसला ओपन कोर्ट में सुनाना शुरू किया था, जो अभी लंच हो गई है और लंच के बाद दो बजे से वापस कंटिन्यू किया जाएगा। हमारे सभी सोर्सेज से हमने पता किया तो ये न्यूज़ बिल्कुल वेरीफाई है। अभी तक कोर्ट ने अपनी ओर से कोई फैसला नहीं लग दिया है। जो भी आपके सामने खबरें आ रही है वो मात्र कयास लगाए जा रहे हैं। ऐसे में आपको कोर्ट के द्वारा दो बजे के बाद लंच टाइम होने के बाद फिर से कार्रवाई शुरू होगी कोर्ट में और इसके बाद कोर्ट अपना फैसला सुनाएगा। देखना दिलचस्प रहेगा, जो लंबी कार्रवाई ये कई दिनों से चलती आई है, आखिर किसके हक में अब फैसला जाता है। क्या BSTC इस फैसले को जीत पाती है या फिर B.Ed के पक्ष में ये फैसला आता है। हमारे साथ आप बने रहिएगा क्योंकि दो बजे हम हमारे इस चैनल के माध्यम से होंगे लाइव आपसे रूबरू और सबसे पहले आपके पास पहुंचाएंगे ये सटीक अपडेट कि आखिर किसके पक्ष में आया है BSTC B.Ed विवाद का ये फैसला। इसके साथ साथ आपके सभी सवालों के जवाब भी हम हमा-, हम हमारे इस लाइव में आपको कमेंट में देंगे। तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर लीजिए। फिर एक बार जल्द ही दो बजे हम आपके साथ लाइव जुड़ते हैं। तब तक के लिए लेना चाहूँगा आपसे विदा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।